जय माँ लक्ष्मी दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ vaibhav laxmi vrat से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि vaibhav laxmi vrat ki vidhi और नियम। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा जानकारी पूर्ण होने वाला है। अगर आप भी माँ लक्ष्मी के भक्त हैं और vaibhav laxmi vrat करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको संपूर्ण जानकारी देगा। तो चलिए श्री गणेश करते हैं। सबसे पहले आपको एक लकड़ी का पटा लेना है। जी हाँ, पटा आप कोई भी छोटा बड़ा कैसे भी ले सकते हैं और उसके ऊपर लाल रंग का कपड़ा आपको बिछा देना है। फिर माँ vaibhav laxmi की एक तस्वीर लेनी है। तस्वीर में आप कोई भी तस्वीर ले सकते हैं। ये मैंने तस्वीर ली है, इसमें श्री यंत्र, vaibhav laxmi यंत्र साथ में ही दिया गया है, तो आप जैसे भी चाहे तस्वीर ले सकते हैं। साथ ही मैं vaibhav laxmi यंत्र भी स्थापित करूँगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले मैं आप लोग के साथ विधि शेयर कर रही हूँ, इसके बाद इस व्रत का महत्व क्यों किया जाता है और इसके नियम भी शेयर करूँगी। आपको अब क्या करना है, थोड़ा सा चावल, आपको बिल्कुल थोड़ा सा चावल रखना है और इसे पटे पे फैला देना है। इसके ऊपर हमें एक कलश स्थापित करना है। कलश चांदी का भी ले सकते हैं या तांबे का भी ले सकते हैं, दोनों ही शुभ है। कलश आप जब स्थापित करें तो उसके ऊपर आप एक कलावा ज़रूर बांध दें। कभी भी कलश ऐसे स्थापित नहीं करना चाहिए, किसी भी पूजा में कलावा ज़रूर बांध देना चाहिए कलश के ऊपर। फिर ये कलश चावल के ऊपर स्थापित कर दीजिए। एक पात्र में साफ जल ले लीजिए और कलश के ऊपर रोली से सखिया बना दीजिए। सखिया बनाने के बाद थोड़ा सा अक्षत ज़रूर लगा दीजिए। अब कलश के ऊपर एक कटोरी को स्थापित करें और इसके अंदर कोई भी सोने की चीज़ रखिए। vaibhav laxmi vrat में सोने की पूजा होती है। अगर आपके पास सोना नहीं है तो आप चांदी की कोई चीज़ रख सकते हैं। अगर चांदी नहीं है तो आप रुपया भी रख सकते हैं। मन में जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी का जाप करते रहिए। साहित्य संगम की vaibhav laxmi vrat की किताब लीजिए और दीपक को प्रज्वलित करिए। अब हल्दी, कुमकुम, अक्षत आपको माँ लक्ष्मी पर, श्री यंत्र पर, vaibhav laxmi यंत्र पर, पुस्तक पर, सोने पर, कलश पर, सभी जगह आपको अर्पित करना है, चढ़ाना है। vaibhav laxmi vrat में माँ लक्ष्मी को अर्पित करने के लिए लाल रंग के फूलों का उपयोग किया जाता है। इसके लिए आप कमल का, गुलाब का या गुड़हल का फूल ले सकती हैं। बस फूल जो हो वो लाल रंग का होना चाहिए। धूप भी जला दीजिए। सर्वप्रथम आप पुस्तक को प्रणाम करेंगे। vaibhav laxmi vrat की जो पुस्तक है उसे प्रणाम करेंगे। इस पुस्तक के अंदर आपको श्री यंत्र की छवि मिल जाएगी। तो श्री यंत्र को प्रणाम करके माँ लक्ष्मी के सभी स्वरूपों का चित्रण आपको मिल जाएगा। आप सभी स्वरूपों को प्रणाम करिए।
लक्ष्मी सतवन श्लोक का पाठ करिए और vaibhav laxmi की व्रत की कथा को कहिए। दोस्तों, जब तक मैं अपनी व्रत की कथा कहती हूँ तब तक मैं आपको vaibhav laxmi vrat के सभी नियम बता देती हूँ। अद्भुत चमत्कारी यह व्रत vaibhav laxmi vrat सुख, शांति, वैभव और लक्ष्मी प्राप्ति के लिए किया जाता है। यह व्रत शुक्रवार के दिन किया जाता है। यह व्रत अगर सौभाग्यशाली स्त्री करती है तो इसका उत्तम फल मिलता है, लेकिन अगर घर में कोई सौभाग्यशाली स्त्री ना हो तो कोई भी कुमारी या कोई भी स्त्री कर सकती है। स्त्री के बदले अगर पुरुष करे तो भी उत्तम फल मिलता है। यह व्रत पूरी श्रद्धा के साथ करना चाहिए, पूरे पवित्र भाव के साथ करना चाहिए। अगर आपका मन खिन्न है, बिना भाव के बेमन से आपको यह व्रत बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यह व्रत शुक्रवार को किया जाता है। यह व्रत शुरू करते वक्त 11 या 21 शुक्रवार की मन्नत रखनी पड़ती है और पुस्तक में लिखी शास्त्रीय विधि अनुसार ही व्रत करना चाहिए। मन्नत के शुक्रवार पूरे होने पर विधि पूर्वक और पुस्तक में दी गई शास्त्रीय रीत के अनुसार उद्यापन विधि करनी चाहिए। यह विधि सरल है। शास्त्रीय विधि अनुसार व्रत ना करने पर व्रत का जरा सा भी फल नहीं मिलता। एक बार व्रत पूरा करने के पश्चात फिर मन्नत कर सकते हैं और फिर से व्रत कर सकते हैं। माता लक्ष्मी देवी के अनेक स्वरूप हैं, उनमें उनका धन लक्ष्मी स्वरूप ही vaibhav laxmi है और माता लक्ष्मी को श्री यंत्र अति प्रिय है। व्रत करते वक्त पुस्तक में दिए हुए माँ लक्ष्मी जी के हर स्वरूप को और श्री यंत्र को प्रणाम करना चाहिए, तभी व्रत का फल मिलता है। अगर हम इतनी भी मेहनत नहीं कर सकते तो माँ लक्ष्मी देवी भी हमारे लिए कुछ करने को तैयार नहीं होंगी और हम पर माँ की कृपा नहीं होगी। व्रत के दिन सुबह से ही जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी का रटन मन ही मन करना चाहिए और माँ का पूरे भाव से स्मरण करना चाहिए। शुक्रवार के दिन यदि आप बाहर गए हैं, यात्रा पर हैं, तो आपको वो शुक्रवार छोड़कर अगले शुक्रवार से व्रत करना चाहिए।
इस दिन केवल अपने ही घर का अन्न और जल ग्रहण करें, किसी दूसरे के घर का अन्न या जल ग्रहण नहीं किया जाता, इसीलिए ये व्रत केवल अपने ही घर में किया जाता है।
पीरियड्स में या सूतक में व्रत नहीं करना चाहिए। उस शुक्रवार को छोड़कर अगले शुक्रवार को व्रत रखना चाहिए। सब मिलाकर जितने शुक्रवार की मन्नत ली हो उतने शुक्रवार पूरे करने चाहिए। घर में सोना ना हो तो चांदी की चीज़ पूजा में रखनी चाहिए, अगर वह भी ना हो तो रुपया रोकड़ भी रख सकते हैं। व्रत पूरा होने पर कम से कम सात स्त्रियों को या आपकी इच्छा अनुसार जैसे 11, 21, 51, 101 स्त्रियों को vaibhav laxmi vrat की पुस्तक कुमकुम का तिलक करके भेंट करनी चाहिए, जिससे माँ लक्ष्मी के इस अद्भुत चमत्कारी vaibhav laxmi vrat के बारे में और भी स्त्रियों को जानकारी हो सके और इसका लाभ उन्हें भी मिल सके। शुक्रवार के दिन सुबह प्रातः उठकर स्नान ध्यान करें। सारा दिन किसी की चुगली नहीं करनी है और माँ लक्ष्मी का स्मरण करना है। व्रत के दिन हो सके तो उपवास करना चाहिए और शाम को व्रत की विधि करके माँ का प्रसाद लेकर शुक्रवार करना चाहिए। अगर ना हो सके तो फलाहार या एक बार भोजन करके शुक्रवार करना चाहिए। अगर व्रतधारी का शरीर बहुत कमज़ोर हो तो ही दो बार भोजन ले सकते हैं। सबसे महत्व की बात यह है कि व्रतधारी माँ लक्ष्मी जी पर पूरी पूरी श्रद्धा और भावना रखे और, और मेरी मनोकामना पूरी होगी ऐसा दृढ़ संकल्प करें। तो दोस्तों ये हैं माँ लक्ष्मी के व्रत, vaibhav laxmi vrt के नियम। दोस्तों ये नियम मैंने जो आप लोग के साथ शेयर किए, ये साहित्य संगम की पुस्तक के अनुसार ही मैं पूजा करती हूँ। जो नियम पुस्तक में दिए गए हैं वही नियम मैंने आप लोग के साथ शेयर किए हैं। आप भी इसी नियम के अनुसार पूजा कर सकती हैं। हो सकता है मुझे कोई जानकारी कम हो या फिर ना हो। अगर आपके पास कोई महत्वपूर्ण जानकारी है तो आप मेरे साथ, मेरे दर्शकों के साथ कमेंट्स बॉक्स में अपनी जानकारी शेयर कर सकती हैं, जिससे मुझे भी अच्छा लगेगा और मेरी पूजा में अगर कोई त्रुटि है तो सुधार भी आएगा।
vaibhav laxmi की व्रत कथा पढ़ने के बाद माँ लक्ष्मी की आरती करें और भोग लगाएं। भोग में आप खीर का, चावल से बनी खीर का भोग लगा सकती हैं। इसके अलावा आप मखाने की खीर, आप कोई अनाज नहीं खाना चाहती तो मखाने की खीर लगा सकती हैं। मैं यहाँ पर लौकी की बर्फ़ी या लौकी का हलवा मैंने बनाया हुआ है, ये भी व्रत में खाया जाता है और मैंने आज माता जी को इसी का भोग लगाया है। आप भी अपनी इच्छा अनुसार माँ को भोग नैवेद्य अर्पित कर सकती हैं। और इसी तरह मैंने माँ vaibhav laxmi का ये व्रत विधिपूर्वक संपन्न किया।
और हाँ, एक और ज़रूरी जानकारी, vaibhav laxmi vrat करते हुए हमेशा पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठना चाहिए।
इस व्रत को करने से सौभाग्यशाली स्त्रियों का सौभाग्य अखंड रहता है। कुंवारी लड़कियों को मन चाहा वर मिलता है। घर में धन संपत्ति की कमी नहीं होती, वैभव हमेशा बना रहता है और मन की सभी इच्छाएं पूर्ण होती है। तो आप सभी पूर्ण श्रद्धा के साथ माँ लक्ष्मी के इस शुभ फलदायी व्रत को अवश्य करें। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोग को बहुत अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना। कोई भी मन में सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लेना, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। अगर मुझसे कोई त्रुटि हो रही है वो भी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी, राधे राधे।